Hello divine soul, seven warning sign from universe. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे लोग, I personally feel the signs. आपके लाइफ में भी ऐसे इवेंट होंगे, बहुत सारे ऐसे लोग सक्सेसफुल पोजीशंस पे बैठे हुए हैं जिन्हें यूनिवर्स उस पोजीशंस पे लेके आए, उनकी डेस्टिनी उनको हमेशा गाइडेंस देती है। बहुत सारे लोगों की लाइफ में ट्विन फ्लेम, ट्रू लव है, because उन यूनिवर्स के द्वारा दिए गए संकेतों को वो रिसीव करते हैं। इसी पे आज हम डिटेल से बात करने वाले हैं। सो नमस्कार दोस्तों, आपका बेहद स्वागत है LIFE PREPARATION के इस नए वीडियो में। मैं हूं ANKIT ASTRO. अपनी वाइब्रेशंस को राइज करके बहुत कुछ लोगों के लाइफ में इंप्रूवमेंट हो रहा है। I help people to flame reunion and self improvement. बहुत सारे ऐसे लोग जो वाइब्रेशन जब अपनी राइज कर लेते हैं तो यूनिवर्स उनसे कांटेक्ट करता है, उनसे कनेक्ट होता है। और कभी भी इन सेवन संकेतों को आप इग्नोर ना करें। अगर आप इग्नोर करेंगे तो अपनी डेस्टिनी को आप मना कर रहे हैं, आप अपने आप से भाग रहे हैं, अपनी डेस्टिनी से, आप अपने लाइफ में जो होना है उससे आप दूर जा रहे हैं। इसी कारण हम बहुत बार अपने ट्विन फ्लेम से भी नहीं मिल पाते, हम जहां पहुंच सकते थे उस पोजीशन तक नहीं जा पाते हैं। तो पहला साइन कौन सा है? Unexpected delay in your life. किसी भी चीज़ को लेकर अकारण, बिना किसी वजह के अगर डिलेज हो रहे हैं, आप उस चीज़ में फोकस दिए जा रहे हैं, फोकस दिए जा रहे हैं, लेकिन अनएक्सपेक्टेड डिले हुआ जा रहा है, आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं। सबसे पहले आपको हंड्रेड परसेंट देना है, ऐसा नहीं कि आप उस चीज़ में हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे फिर कह रहे हैं डिले हो रहा है। अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो फिर भी डिले हो रहा है तो यूनिवर्स आपको बताना चाहता है आपकी वाइब्रेशंस, आपकी ऊर्जाएं कुछ और है, आपको जाना कहीं और है। ऐसा आप कोशिश कर रहे हैं कि आप कहीं और लगे हुए हैं, आपकी ऊर्जा स्तर, आपकी एनर्जीज कहीं और कहीं और आपको गाइड करना चाहती है। तो डेफिनेटली इन संकेतों को समझिए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी लाइफ में जो हायर पोजीशंस पे हैं, जो कुछ समय पहले कुछ और करते थे, ऐसे बहुत से साइंटिस्ट हैं जो कुछ और बना रहे थे, कुछ और बन गया, because उनको ड्रीम्स आया, ऐसे गाइडेंस मिले जिनके थ्रू उनकी लाइफ बदल गई, ऐसे डिस्कवरीज हो गई, ऐसे लाइफ में अचीवमेंट हासिल कर लिया। ऐसा सब आपके लाइफ में भी हुआ होगा कि काफ़ी बार आप कहीं कुछ करने जा रहे हैं, अचानक से कुछ याद आया या आपको कुछ पता चला, डिले हो रहा था, आपने कुछ सेलेक्ट किया, आपका वो काम हो गया। तो यूनिवर्स हमको इस डिलेस के माध्यम से बताना चाहता है कि आप इन अनएक्सपेक्टेड डिलेस को कभी भी इग्नोर ना करें। आप दो बार सोचें कि आप क्या कर रहे हैं, इसके दूसरा ऑप्शन कहीं इससे बेटर तो नहीं है। तो दूसरे साइन पे आ जाते हैं जल्दी से। देखिए, you have an uneasy feeling on your stomach. ये बहुत फनी बात है एक्चुअली कि आपको स्टमक में अनईजी फीलिंग या वाइब्रेशंस या किसी प्रकार का पेन अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है, अगर फिजिकल इश्यूज़ कोई नहीं होनी चाहिए, और फिजिकल इश्यूज़ नहीं तो हम इस चीज़ को जाने दीजिए, तो, तो वही वाली प्रॉब्लम हो गई। लेकिन आ, अगर अनईजी फीलिंग हो रहा, कंफर्ट नहीं लग रहा, आपने कई बार नोटिस किया होगा आप जब हाइड एंड सीक खेलते हैं या कहीं पे छुपे होते हैं बचपन में, तो आपका पेट में कुछ होने लगता है, राइट। ये फीलिंग क्या है? क्योंकि आपके एनर्जी लेवल में चेंजेस आता है, आपके ऊर्जा स्तरों में चेंजेस आता है, क्योंकि आप कुछ ऐसा काम कर रहे होते हैं जो आपकी ऊर्जा स्तर शांत रहना, आपको साइलेंस रहना। जब आप शांत से कहीं बैठे होते हैं तो इस तरह से महसूस करते हैं स्टमक में कुछ हो रहा है। एक्चुअली हमारी ऊर्जा जब हम ध्यान करते हैं नीचे से ऊपर की ओर गति करती है। इसी प्रोसेस में बहुत सारे लोग जब डर जाते हैं तो पेट में कुछ हलचल होती है, वाइब्रेशंस होती हैं। ये एक्चुअली आध्यात्मिक एक्सपीरियंस है, अनुभव है एक। इस तरह का एक्सपीरियंसेस आपको होता है। कई बार हमको सोल हमको फोर्सफुली ये मैसेजेस देती है कि आपको कुछ और करना है, कहीं और जाना है, कोई और काम करना है। डेफिनेटली आपको डेस्टिनी कहीं और ले जाना चाहती है। उस समय अगर आपने फॉलो किया, हो सकता है अपने ट्विन फ्लेम से आप मिल जाए, हो सकता है आपको लाइफ में जो करना है उस चीज़ को हासिल कर लें। तो थर्ड साइन पे जल्दी से आ जाते हैं कि थर्ड साइन कौन सा है। एक्चुअली थर्ड साइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो synchronicities, numbers and unexpected delays in your life. देखिए डिलेज तो मैंने पहले ही बताया था, लेकिन ऐसी जगहों पे आपको नंबर्स दिख रहा है जहां कोई भी उम्मीद नहीं है। जैसे कि फ़ोन पे आप देख रहे हो वो नेचुरल है, लेकिन ऐसी जगहों पे आपको मैसेजेस मिलना बड़े लेवल पे, या कभी भी आप वहाँ नहीं, वो नंबर नहीं देख सकते थे। इस तरह के नंबर्स को देखकर उसको पकड़ना नहीं है, ग्रिप नहीं करना है, बल्कि खुद पर वर्क करना है, इनर वर्क करना है, जिसके थ्रू अपने आप को राइज कर सकते हैं, अपने आप को इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे लोगों ने की है। अब मैं पर्सनल अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताऊं तो बहुत बार जब मैं अपनी ट्विन फ्लेम को ढूंढ रहा था, सर्च कर रहा था, तो काफ़ी बार ऐसे यूनिवर्स के मैसेजेस मिले, मैं झट से उसको पकड़ लेता था कि हाँ मुझे इस काम को नहीं करना है, इस काम को करना है। और मुझे इस चीज़ ने बहुत सारी हेल्प की, आपकी भी करी होगी। और डेफिनेटली अगर और इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आप अपने मंजिल तक ज़रूर ही पहुँच जाएंगे। हम आगे मूव ऑन करते हैं, वो हम जानते हैं ड्रीम्स के बारे में। आपकी लाइफ में फोर्थ ऐसा साइन है ड्रीम्स। एक्चुअली बहुत सारे लोग ड्रीम्स में आंसर्स पा लेते हैं। ऐसे बहुत सारे वैज्ञानिक हुए हैं, साइंटिस्ट हुए हैं जो कुछ बनाना चाह रहे हैं और पूरे फोकस से लगे हुए हैं, लेकिन ड्रीम्स में उनके एक आइडिया आया, उन्होंने अप्लाई किया और वो काम हो गया। ऐसे बहुत सारे लोग, यूनिवर्स हमको ड्रीम्स के माध्यम से सबसे ज़्यादा मैसेज भेजता है। बहुत सारे लोग ड्रीम्स को भूल जाते हैं, लेकिन हमारे दिमाग में सबकॉन्शियसली जो आइडिया प्लांट होता है, वो यूनिवर्स की शक्तियाँ जो हमको मिलती हैं वो ड्रीम्स के माध्यम से मिलती हैं। हम एकदम फ्रेश उठते हैं मॉर्निंग में और हमको कुछ ना कुछ लगता है कि हमारे साथ कुछ हो गया है, हमारे कुछ आइडियाज़ आ गए हैं, तो आप परफॉर्म करते हो, वो काम हो जाता है। इसीलिए ड्रीम्स को कभी भी इग्नोर नहीं करना है। ड्रीम्स एक्चुअली इंट्यूशन का ही भी पार्ट है। दूसरा जो फिफ्थ पॉइंट है वो भी एक्चुअली इंट्यूशन ही है, क्योंकि इंट्यूशंस बहुत तरह के होते हैं। किसी तरह के फिजिकल इंट्यूशन आपको मिल रहा है, मेंटल, इमोशनल, कई तरह के इंट्यूशंस आपको अलग अलग लेवल्स में मिल रहे हैं। That is define you universe आपको वार्न करना चाहता है, गाइड करना चाहता है। आगे हम मूव ऑन करते हैं, you can't sleep properly.
दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साइन है, बिकॉज जब भी आप में ऊर्जा स्तर बहुत हाई होगा तो आप बहुत गहरी नींद नहीं सो पा रहे होंगे, सो नहीं पा रहे होंगे एक्चुअली। क्यों? क्योंकि आपसे जब उस हायर कॉन्शियसनेस की सोर्स यूनिवर्स कनेक्ट होना शुरू हो जाता है तब आपके शरीर में एनर्जी लेवल बहुत हाई हो जाता है। जैसे आप कॉफ़ी पी लें तो आपको नींद नहीं आती, उसी तरह आपकी जब एनर्जी लेवल बहुत हाई होगा तो आपको नींद नहीं आएगी, आप कंफर्ट नहीं फील करेंगे स्लीप के दौड़ने के दौरान। तो ये बहुत नेचुरल सी बात है, ऐसा नहीं कि ऐसा बहुत दिन कंटिन्यू रखना है। कभी कभार अगर ऐसा हो रहा है तो यूनिवर्स उस खास फेज़ में आपको कुछ बताना चाहता है, आपकी डेस्टिनी कहीं आपको ले जाना चाहती है। ऐसे बहुत सारे कुंडली में योग राजयोग होते हैं जो किसी खास विशेष दशा में फलित होते हैं, जातक के जीवन में होते हैं। तो अगर आपने उस इवेंट को, एक कुंडली में होता है भृगु बिंदु, आपने उसको बी बी कुंडली में जो लिखा होता है सॉफ्टवेयर्स में बी बी के द्वारा उसको दर्शाया जाता है, वो पर्टिकुलर खास पॉइंट होता है जहां आपके आपकी डेस्टिनी ट्रिगर होनी है। तो उन पॉइंट्स को कभी भी इग्नोर ना करें। ये एस्ट्रोलॉजिकली भी अप्लाई होता है और आपके लाइफ में भी कई बार आप लोगों ने महसूस किया होगा एक खास पॉइंट जहां से आपकी डेस्टिनी बदल गई। लास्ट पॉइंट पे बात कर लेते हैं, you keep getting sick actually. ये बहुत यूनिक सी बात है, मैं आपको कह रहा हूँ कि बीमार हो जाते हैं आप। कैसे? देखिए, मैं पर्सनली फील करता हूँ कि जो लोगों के साथ मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, आप लोग बहुत सारे लोग मुझसे बात करते हैं, तो बहुत सारे लोगों के लिए मैं एकदम अचानक से चोट लग गई, चोट लग गई तो वो सोच रहे अपने बारे कि मुझे क्या करना चाहिए, सिक हो रहे हैं। अगर रीज़न है उसके पीछे कि आपके फिजिकल हेल्थ सही नहीं है तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर without any reason unexpected way से आप बीमार हो रहे हैं और आप ध्यान नहीं दे रहे अपने आप पर, तो डेफिनेटली यूनिवर्स आपको कुछ बताना चाहता है। उस दौरान आप अपने वर्क को छोड़ देते हैं, कुछ करते नहीं हैं, खाली बैठते हो और आपके दिमाग में कुछ नए आइडियाज़ आते हैं लाइफ को लेकर। आप बीमार हैं क्योंकि आपको यूनिवर्स ने उस फेज़ में ला दिया है जब आप अपने बारे में अच्छे से गाइडेंस दे सकते हैं खुद को। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये जो मैंने साइंस बताए हैं that is completely warning sign है, दैट विल कंप्लीट गाइड करने वाला साइन। अगर इनमें से कोई भी साइन में है तो नेचुरल वे से ले, अपनी लाइफ में लगातार ग्रोथ करे और सक्सेस करे। और होपफुली आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आए अपने दोस्त साथियों को जरूर शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, क्योंकि हमारे रेगुलर अपडेट्स आप तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए। नमस्कार दोस्तों।